हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज की एक नई वीडियो में। जैसा कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ चयन सेवा आयोग के द्वारा कई सारी वैकेंसियों के लिए ऑनलाइन आवेदन फिल किए जा रहे हैं। तो जैसे आप एजीटीए में आवेदन करना चाहते हैं या आप जो यूपी ट्रिपल एस सी से जेई की वैकेंसियां निकल कर आ रही हैं, इन भर्तियों में आवेदन करने के लिए आपको पीटी के माध्यम से रजिस्ट्रेशन जो आपको पहले हो चुका है उसी के माध्यम से ऑनलाइन फॉर्म फिल करना होता है। तो आज हम जानेंगे कि आप अगर पीटी अपना registration number भूल चुके हैं तो अपना पीटी का registration number 2023 का आप कैसे निकाल पाएंगे, या 2022 का आप निकालना चाहते हैं तो अपना पीटी का registration number आप कैसे प्राप्त कर पाएंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, संपूर्ण जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप मिलने वाली है। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसमें लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, Uttar Pradesh subordinate services selection commission. इसमें आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर दिया गया है अप्लीकेंट सेगमेंट दिया गया है। अप्लीकेंट सेगमेंट में आप देखें कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है, फोटो विद सिग्नेचर अपलोडिंग है, रिमेनिंग डिटेल सबमिशन है, एप्लीकेशन फीस डिपोजिशन है, मेन एग्जामिनेशन फीस डिपोजिशन है और अपडेट यहाँ पर दिए गए हैं। Application dashboard login through pet registration number के माध्यम से। इसी में आप देखेंगे इधर रिजल्ट के बारे में दिया गया है और इसी के ठीक नीचे लिखा हुआ है कैंडिडेट हेल्प। जैसे हम कैंडिडेट हेल्प पर क्लिक करेंगे तो कैंडिडेट हेल्प पर आप जब क्लिक करेंगे तो उसका पोर्टल यहाँ पर चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर लिखकर आ रहा है कैंडिडेट हेल्प। कैंडिडेट हेल्प जब आप देखेंगे तो इसी के ठीक नीचे लिखा हुआ है know your registration number. Know your registration number जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसका अगला स्टेप जब खुल करके आएगा तो यहाँ से आपसे मांगेगा candidate full name, father's name और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ और फिर लिखा है इंटर वेरिफिकेशन कोड। इसे हम फिल करेंगे और फिल करके सर्च करेंगे, फिर इसका अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा। तो जैसे हमने अभी तक जितने भी फॉर्म UPSSSC के भरे हैं, जैसे आप सर्च करेंगे सारे फॉर्मों का registration number नीचे शो कर जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं पीटी 2021 के लिए दिया गया है, प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट पेट 2022 का दिया गया है और यहीं से आप देखेंगे तो 23 का भी registration number आपको मिल जाएगा। इस तरीके से हमने जितने फॉर्म फिल किए हैं सारे रिकॉर्ड्स यहाँ पर शो कर जाएगा। अब आपको ध्यान देना है कि जो आपने फॉर्म भरते समय रजिस्ट्रेशन में नाम दिया है और पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये आपको भरना है। सारी डिटेल्स आपकी सही होंगी तो आप यहाँ से आसानी से अपना जो है आप रजिस्ट्रेशन निकाल सकते हैं किसी भी फॉर्म का हो जो आपने फिल किया है, और अगर आज आपको जरूरत है और भूल गए हैं तो इस तरीके से आप लोग यहाँ से प्राप्त कर पाएंगे। तो जैसे ही पेट का आपको registration number निकालना है, इस प्रकार से आप लोग पीटी 2023, 2022, 2021 का अपना registration number आसानी से अपने मोबाइल फोन से, लैपटॉप, कंप्यूटर से घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। ये था इसका वीडियो। आशा करते वीडियो पसंद आया होगा।